तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं NCERT math book class 10th chapter number 3, जिसमें हम लोगों को पढ़ना है दो चर वाले रैखिक समीकरण के योग में। आज उसी चैप्टर को प्रश्नावली 3.2 में क्वेश्चन नंबर 2 से आज हम लोग सॉल्यूशन करेंगे। तो चलिए वीडियो में आप बने रहिए, वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिए। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 से हम लोग क्वेश्चन का सॉल्यूशन करेंगे। क्वेश्चन नंबर 2 में है अनुपातों A one by A two, B one by B two, C one by C two की तुलना कर ज्ञात कीजिए कि निम्न समीकरण युग्म द्वारा निरूपित रेखाएं एवं बिंदु प्रतिच्छेदी करती है, समांतर है अथवा संपाती है। तो यहाँ पे क्या हमको पता करना है A one by A two, B one by B two और C one by C two की तुलना में कि ये प्रतिच्छेदी है या समांतर है या संपाती है। तो इससे पहले हम लोग जानेंगे कि प्रतिच्छेदी क्या होता है और समांतर क्या होता है, संपाती क्या होता है और कब होगा प्रतिच्छेदी, कब होगा समांतर, कब होगा और संपाती कब होगा। तो चलिए हम लोग सबसे पहले जान लेते हैं। तो देखिए, जब हमारा केस रहेगा A one by A two is not equal to B one by B two रहेगा तो इसका केवल एक हल होगा। क्या होगा? केवल एक हल होगा और यह युग्म संगत या अविरोधी होगा। कब होगा? जब A one by A two is not equal to B one by B two रहेगा। इसका आलेख कैसा होगा? तो इसका आलेख प्रतिच्छेदी रेखा होगा। देख रहे हैं एक दूसरे के क्या कर रहा है, प्रतिच्छेद कर रहा है। इसका आलेख प्रतिच्छेदी रेखा होगा। चलिए अगला केस देखते हैं। केस नंबर 2 में जब A one by A two equal to B one by B two is not equal to C one by C two, तो इसका कोई हल नहीं होगा। क्या होगा? इसका कोई हल नहीं होगा। यह युग्म असंगत विरोधी होगा और इसका आलेख समांतर रेखा होगा। क्या होगा? समानांतर रेखा। जैसा कि आप ग्राफ में यहाँ पे देख पा रहे हैं, इसका आलेख समानांतर होगा। चलिए केस नंबर 3 में हम लोग देखते हैं। जब A one by A two equal to B one by B two equal to C one by C two, तो, तो इसका हल अपरिमित रूप से अनेक होंगे। क्या होंगे? इसका हल अपरिमित रूप से अनेक होंगे। यह युग्म आश्रित होगा, इसका आलेख संपाती होगा, जैसा कि आप यहाँ पे ग्राफ में देख रहे हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो आपको याद रखना होगा कि कब कौन से केस में क्या होगा, तो आप लोग इसे याद कर लीजिए, नोट कर लीजिए। चलिए अब हम लोग क्वेश्चन को सोल्व करना शुरू करते हैं। तो चलिए क्वेश्चन को सोल्व करते हैं। क्वेश्चन में है फर्स्ट में five x minus four y plus eight equal to zero, seven x plus six y minus nine equal to zero. तो A one by A two, B one by B two and C one by C two में हमको तुलना करके बताना है कि ये कैसी है, प्रतिच्छेदी है या समांतर है या अथवा संपाती है, ये इसका आलेख कैसा है हमको बताना है। तो चलिए हम लोग सोल्व करते हैं इसे। तो यहाँ पे सबसे पहले जान लीजिए कि ए वन क्या है, ए टू क्या है, बी टू, बी वन क्या है, बी टू क्या है, सी वन क्या है, सी टू क्या है। तो ए वन जो होता है, ए वन होता है एक्स का गुणांक, पहले समीकरण का x का गुणांक, और a2 जो होता है दूसरे समीकरण का x का गुणांक। और यहाँ पे b2 बी वन क्या होता है, पहले समीकरण का y का गुणांक, और b2 क्या होता है दूसरे समीकरण का y का गुणांक। और c1 क्या होता है, अचर राशि, पहले समीकरण का अचर राशि, और c2 क्या होता है कि दूसरे समीकरण का अचर राशि। तो चलिए क्वेश्चन को सोल्व करते हैं। तो चलिए अब हम लोग लिखते हैं a one by a two. तो a one by a two कौन हो जाएगा, ए वन पहले समीकरण का x का गुणांक में ए वन कौन हो जाएगा, फाइव हो जाएगा। ए टू, ए टू कहने का मतलब दूसरे समीकरण का x का गुणांक सेवन बाई सेवन हो गया। अब आ गया बी वन, बी वन यहाँ देखिए y का, y का गुणांक, पहले समीकरण का y का गुणांक कितना है, माइनस फोर, तो माइनस फोर हो गया। फिर बी टू, तो दूसरे समीकरण का y का गुणांक देखिए कितना है, सिक्स, तो सिक्स हो जाएगा। सी वन अचर राशि, पहले समीकरण का अचर राशि कौन है, देखिए एट, दूसरे समीकरण का अचर राशि कौन हो जाएगा, सी टू माइनस नाइन। अब हमको तुलना करना है कि a one by a two और b one by b two और c one by c two में तुलना करके बताना है इसका आलेख कैसा होगा, संपाती होगा, प्रतिच्छेदी होगा या समानांतर होगा। तो देखिए अब हम लोग इसमें देखेंगे कि क्या a one by a two b one by b two के बराबर है। तो देखिए a one by E two b one by b two के बराबर नहीं है, तो a one by E two is not equal to b one by b two. तो इसका आलेख कैसा होगा, तो a one by a two is not equal to b one by b two. तो इसका आलेख हम लोग पढ़ें कि ये प्रतिच्छेदी रेखा होगा। कैसा होगा, प्रतिच्छेदी रेखा होगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, प्रतिच्छेदी रेखा। समझ में आ गया। चलिए अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं। चलिए अब अगला हमारा प्रश्न है क्वेश्चन नंबर दो का दो। चलिए इसमें है nine x plus three y plus बारह इक्वल टू जीरो, अठारह x plus six y plus चौबीस इक्वल टू जीरो। तो उसी प्रकार से बिल्कुल हल करना है। यहाँ पे सबसे पहले हम लोग कर लेंगे a one by a two के रूप में, a one by a two कर लेंगे। तो a one by a two देखिए इसमें क्या है, ए वन क्या हो जाएगा, नाइन्थ हो जाएगा, और ए टू क्या हो जाएगा, अट्ठारह हो जाएगा। फिर उसके बाद b one by b two, b one कितना हो जाएगा, b one by b two, तो बी वन हो जाएगा थ्री यहाँ पे, और बी टू कितना हो जाएगा सिक्स। सी वन कितना हो जाएगा, अचर राशि का पहला समीकरण में अचर राशि बारह और दूसरा में क्या हो गया चौबीस। समझ रहे हैं। अब हमको a one by a two और b one by b two और c one by c two के रूप में करके हमको बताना है कि प्रतिच्छेदी रेखा होगा, संपाती होगा या समानांतर होगा।
तो देखिए अब हम लोग A one by A two और B one by B two और C one by C two के रूप में लिख लेंगे। देखिए यहाँ हो जाएगा पहला नाइन बटा अठारह इक्वल टू हो जाएगा three by six equal to हो जाएगा बारह बाई चौबीस। अब देखिए ये कटेगा तो काट भी सकते हैं हम लोग। देखिए यहाँ पे कट रहा है तीन तिया, देखिए तीन तिया नौ कट रहा है और छह तिया अठारह कट रहा है, तो यहाँ हो जाएगा थ्री बाई सिक्स हो जाएगा, थ्री बाई सिक्स हो गया इक्वल टू हो गया थ्री बाई सिक्स, और ये भी देखिए कट रहा है, चार तिया बारह हो गया और छः चौके चौबीस हो गया, तो यहाँ हो जाएगा बराबर थ्री बाई सिक्स। तो यहाँ पे आप देखिए कि A one by A two और B one by B two और C one by C two ये तीनों क्या है, बराबर है। तो देखिए A one by A two, B one by B two और C one by C two ये तीनों क्या हो गए, बराबर हो गए। तो इसका आलेख कैसा होगा, संपाती हो जाएगा। हमने पहले, पहले ही लेक्चर में पहले बता दिया था इसका आलेख कैसा हो जाएगा, संपाती। इसका आंसर हो जाएगा संपाती। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दो में थ्री में six x minus three y plus ten equal to zero, two x minus y plus nine equal to zero. तो चलिए इसको भी हम लोग सोल्व करते हैं। देखिए यहाँ पे, यहाँ पे ए वन कितना हो जाएगा, ए वन सिक्स हो जाएगा और ए टू कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। बी वन कितना हो जाएगा, माइनस थ्री हो जाएगा और बी टू कितना हो जाएगा, माइनस वन हो जाएगा। यहाँ y के साथ में एक गुना में है, कुछ नहीं है तो समझिए एक जरूर है गुना में, और y के वन के आगे क्या है, माइनस लगा हुआ, इसलिए माइनस वन लिए। सी, सी वन कितना हो जाएगा, देखिए अचल राशि पहला समीकरण में टेन है तो यहाँ पे टेन हो जाएगा, और बाई नाइन्थ है यहाँ पे दूसरा समीकरण में सी टू नाइन हो जाएगा। उसी प्रकार से अब देखिए यहाँ पे काटे कटेगा तो काट देंगे, नहीं कटेगा तो नहीं काटेंगे। देखिए यहाँ पे पहला हो जाएगा सिक्स बाई टू बराबर हो जाएगा माइनस थ्री माइनस वन, फिर क्या है बराबर टेन बाई नाइन। ठीक है, अब देखिए यहाँ माइनस से माइनस कट रहा और ये तीन दूना छः कट रहा है, कितना मरतबे तीन दूना छः कट रहा है, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा तीन बट्टा कितना हो जाएगा वन हो जाएगा equal to three by one हो जाएगा इक्वल टू टेन बाई नाइन हो गया। अब देखिए क्या A one A one by A two बराबर B one by B two ये है। अब देखिए B one by B two is not equal to C one by C two, तो ये, ये क्या हो जाएगा कि A one B one by B two is not equal to C one by C two, ये ऐसे कर देंगे, क्या कर देंगे is not equal to C one by C two. तो इसका आलेख कैसा हो जाएगा, हो जाएगा समानांतर हो जाएगा। कैसा हो जाएगा, समानांतर। समझ में आ गया।